हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं पूनम स्वागत करती हूं आपका let's vlog with Poonam में। आज मैं शेयर कर रही हूं आप सबके साथ आलू की कचौरी, जो हम आलू भर कर बनाएंगे। एकदम से मार्केट जैसे हलवाई बनाते हैं वैसा टेस्ट आएगा इसमें। तो चलिए बनाते हैं। आलू की कचौरी बनाने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पर गेहूं का आटा चाहिए। एक कटोरी मैंने भर करके गेहूं का आटा लिया, एक कटोरी मैदा लिया है और आधा कटोरी यहाँ पर मैं बारीक वाली सूजी लूँगी। इन तीनों चीज़ों को हम मिक्स करके बनाएंगे। अगर आप चाहें तो गेहूं का भी अकेला बना सकते हैं यहाँ पर कचौरियाँ। ये मैंने नमक लिया है, आप अपने स्वाद के अनुसार लीजिएगा। ये थोड़ा सा मैंने आधा चम्मच के करीब अजवाइन लिया है, इसको मैं हथेलियों से क्रश करके डाल दूँगी। और यहाँ पर थोड़ा सा एक चम्मच के करीब ये मैंने कसूरी मेथी है, इसको भी हमने क्रश करके डाल दिया है। और ये आधा चम्मच के करीब यहाँ पर बेकिंग पाउडर डालेंगे। बेकिंग पाउडर से जो हमारी कचौरियाँ हैं फूली फूली और अच्छी सी बनेंगी। और दो चम्मच के करीब यहाँ पर देसी घी लिया है, ये मोइन के लिए डालेंगे। देसी घी से हमारी जो कचौरियाँ हैं अच्छे से क्रिस्पी बनेंगी, एक बढ़िया वाली। और ये तीन चम्मच के करीब मैंने दही लिया, ये फ्रेश वाला दही है। इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे मसल मसल के ये सारी चीज़ें, ताकि अच्छे से आपस में मिक्स हो जाए। यहाँ पर थोड़ा थोड़ा करके हम पानी ऐड करेंगे। पानी यहाँ पर थोड़ा थोड़ा करके ही ऐड कीजिएगा। और यहाँ पर हमें रोटी बनाते हैं इतना ही सॉफ्ट स्मूथ सा हमें डो बनाना है। और थोड़ी सी मैंने यहाँ पर हल्दी डाली कलर के लिए, आप चाहे तो ये आप ऑप्शनल है, आप स्किप भी कर सकते हैं इसको। और हम यहाँ पर एक सॉफ्ट सा डो बना लेते हैं। यहाँ पर हमें कचौरियों के लिए एकदम से सॉफ्ट आटा चाहिए। जिस तरह हम रोटी बनाते हैं वैसा ही आटा चाहिए, एकदम से सॉफ्ट। यहाँ पर आटा लग चुका है। अब इसको हम 10 मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ देते हैं। तब तक हमारा आटा जो रेस्ट पर है हम आगे की तैयारी करते हैं। यहाँ पर स्टफिंग के लिए मैंने चार आलू लिए हैं। ये उबले हुए आलू ठंडा होने के बाद इसको मैंने कद्दूकस कर लिया था। और यहाँ पर एक चम्मच के करीब साबुत जीरा लिया है और दो चम्मच के करीब यहाँ पर साबुत धनिया लिया है। इसको हम हल्का सा भूनेंगे, थोड़ा सा अरोमा आने तक इसका, कि इसमें से खुशबू आने लगे, तो इतना ही भूनना है। और इसको हम पीस लेंगे मोटा मोटा, बारीक नहीं पीसना है, इसमें एकदम से दरदरा पीस के लेना है। और ये थोड़ा सा एक चम्मच के करीब यहाँ पर हमने तेल लिया है। गैस को हम यहाँ पर मीडियम फ्लेम पर रखेंगे। जैसे ही हमारा हल्का सा तेल गर्म होगा, इसमें दो हरी मिर्च मैंने बारीक कट करके ली है और इसको हम हल्का सा फ्राई करेंगे। उसके बाद हम इसमें जो हमने आलू कद्दूकस करके रखे थे वो इसमें डाल देंगे। आलू को हम दो तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पर फ्राई करना है ताकि इसका जो अंदर का मॉइस्चर है सारा सूख जाए। इसको लगातार चलाते हुए पकाइए। आलू में थोड़ी सी भी जो मॉइस्चर है नहीं बचना चाहिए। उसके बाद जो हमने जीरा और ये धनिया था वो दरदरा पीस के रखा था वो दो चम्मच के करीब इसमें डाल देंगे।
आधा चम्मच हम हल्दी का डालेंगे, आधा चम्मच यहाँ पर कुटी हुई लाल मिर्च लेंगे, आधा चम्मच ही अमचूर पाउडर, आधा चम्मच चाट मसाला और आधा चम्मच ही हम यहाँ पर गरम मसाला लेंगे, आधा चम्मच यहाँ पर नमक का लिया और नमक आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग लीजिएगा। और इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से आलू में मिक्स करेंगे मसालों को पकने तक। यहाँ पर दो तीन मिनट बाद ये जो हम मसाले ऐड करे हैं उनको अच्छे से मिक्स करते हुए, ताकि जो आलू है अच्छे से पक जाए और इसमें थोड़ा सा ही मॉइस्चर नहीं बचना चाहिए। यहाँ पर जो आलू हमारे पक चुके हैं उसको हम ठंडा होने के लिए रख देते।
आटा भी हमारा अच्छे से सेट हो गया है। इसको 10 मिनट हो गए लगभग। इसको हम एक मिनट के लिए और मसल मसल के एकदम से चिकना डो बना लेंगे, जिससे कि हमारी जो आलू की स्टफिंग है फट करके बाहर नहीं आएँगी और कचौरियाँ एकदम से फूली फूली और एकदम से क्रिस्पी बनेंगी। तो देखिए आटा हमारा लग चुका है। इसमें से हम छोटी छोटी लोइयाँ हैं जो तोड़ लेंगे और यहाँ पर एकदम से नींबू के आकार की तरह हमें लोइयाँ बनानी है और जितना हम लोई इसके आटा लेंगे उतना ही लोई हमें यहाँ पर आलू के लेनी, दोनों की एकदम से सेम होनी चाहिए। और इनको हम इस तरह से गोल गोल आकार में बना लेंगे। और देखिए यहाँ पर आलू भी हमारा ठंडा हो चुका है, इसके भी हम नींबू के आकार के छोटे छोटे से गोल बना लेंगे। और इसको हम देखिए दोनों का साइज़ एकदम से सेम लग रहा है और इसी तरह से सारे आलू हम भर लेंगे। और देखिए इसको हम साइड से किनारों से पतला करते हुए बीच में से हम इसको मोटा रखेंगे, हाथ से इस तरह कर लेंगे। और ये स्टफिंग जो आलू की है इसमें से दबाते हुए इस तरह चारों तरफ से एकदम से बंद कर लेंगे।
आलू की स्टफिंग भरने के बाद इसको हम इस तरह से हाथों से हथेलियों की मदद से दबाएंगे। हल्के हल्के हाथ से इसको दबाना है और इसको हम जितना शेप देना चाहते हो आप उसी हिसाब से आप से दीजिएगा। ज़्यादा एकदम से प्रेशर मत कीजिएगा क्योंकि जो आलू है एक साइड चला जाएगा। इसको हल्के हल्के हाथ से चारों तरफ से इसी तरह से फैलाना है। जिस तरह हम आलू का पराठा बनाते हैं एकदम से उसी तरह से हमें इसको हल्के हाथ से ही कर लीजिए। आप चाहे तो इस तरह बेलन की हेल्प से कर लेंगे, हल्का हल्का ही करना है इसको, जिससे कि जो स्टफिंग है आलू की वो बाहर नहीं निकलेगी। और देखिए यहाँ पर जो हमारी आलू की कचौरी है एकदम बन गई है और इसी तरह से हम सारी कचौरियाँ बना लेंगे। गैस की फ्लेम को यहाँ पर मैंने लो मीडियम पर रखा। लो मीडियम पर हम तेल को गर्म करेंगे। जैसे ही हमारा तेल हल्का सा गर्म होगा इसमें हम जो हमारी कचौरियाँ बनी हुई है उसको डाल देंगे और यहाँ पर एक मिनट के लिए पकाएंगे। तब तक हम इसको कचौरियों को छूना नहीं है, तब तक एक मिनट नहीं होता। उसके बाद हम इसको पलटेंगे और गैस की फ्लेम को हम यहाँ पर लो कर देंगे और लो फ्लेम पर हम इन कचौरियों को अलट पलट के कम से कम छः से सात मिनट तक पकाएंगे, जिससे कि हमारी कचौरियाँ एकदम सी क्रिस्पी और करारी रहेंगी, अंदर तक पक जाएंगी, कोई भी कच्चा नहीं रहेगा। ये लास्ट तक भी करारी रहेंगी, बाद तक भी बना आप खाएंगे तो। इसी तरह से हम सारे के सारे कचौरियाँ हैं जो वो तल लेंगे। हम देखिए दूसरा बैच भी यहाँ पर मैं डाल रही हूँ। गैस की फ्लेम को याद रखिएगा, यहाँ पर लो भी रखना है। लो फ्लेम पर हमें सारी की सारी कचौरियाँ बना लेंगे। देखिए जो हमारी सारी कचौरियाँ बन चुकी है एकदम से फुली फुली अच्छी सी।
इसको काफ़ी देर हो गई बनाए हुए, तब भी देखिए एकदम से फुली हुई है, एकदम से क्रिस्पी। आप बनाइए, खाइए और मेरे साथ शेयर कीजिए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड कमेंट कर दीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you, bye.